भगवान शंकर ने विधाता ब्रह्मा को क्षमा कर दिया, माफ कर दिया। शंकर तो बड़े करुणा के सागर हैं, बहुत बड़े दयालु दादा हैं, दयालु बाबा हैं। कह दिया तुमने गलती का एहसास किया है, भगवान नारायण ने प्रार्थना करी है तो मैं तुम्हें क्षमा करता हूं, लेकिन धरती पर एक ही जगह पूजा होगी तुम्हारी, एक ही जगह मंदिर होगा, और वो पुष्कर। वरदान मिला है। जो इस स्थान का दर्शन करते हैं पुष्कर में ब्रह्मा जी के मंदिर में वंदन प्रणाम करते हैं, उनकी वंश वृद्धि बढ़ती है। तत्पश्चात केतकी कहा, रे रे केतका दुष्टस्त्वं सट दूर मित ब्रज, हट हट हट, तेरी हिम्मत दूर जा। ममा प्रेम ते पुष्पे भाभूत पूजा स्वतः पर, तूने बहुत बड़ी गलती करी है, तूने झूठी गवाही दी, तू झूठ बोला। केतकी फूल को भगवान शिव कहे। केतक ने कहा, केतक पुष्प फूल बोला, नमस्ते नाथ मे जन्म निष्फलम भवदा गया, सफलम क्रियताम तात क्षम्यताम मम किल्वसम। आप हमसे रूठ गए तो हमारा तो जीवन ही व्यर्थ हो जाएगा, हमसे गलती हुई है, हम झूठ बोले हैं, तो अब आप हमें क्षमा कर दीजिए। शिव ने इसको भी क्षमा कर दिया। कथा तो हमारे और आपके लिए है ये। यदि किसी से गलती हुई है और वो माँ गलती का एहसास करता है तो अच्छे लोगों को चाहिए कि वह उसे क्षमा कर दे। वर्णन है शरणागत कहूं जे तजय निज अनहित अनुमान, ते नर पावर पाप में तिनहि विलोकतान। जो शरण में आ गया है, गलती का एहसास कर रहा है, फिर भी यदि उसको ठुकराया जाएगा तो अपराध लग जाएगा। विभीषण राम जी से मिलने को आए, चरणों में गिर पड़े। राम जी पीछे मुड़ के देख रहे थे। हनुमान जी ने कहा, भगवान विभीषण को आपने लंकेश बना दिया, आप पीछे बार बार मुड़ के देख रहे थे, वो बात समझ में नहीं आई, माइक गड़बड़ है। भगवान ने कहा, हनुमान मैं पीछे मुड़ के ये देख रहा था कि आज कहीं लंकापति भी तो चल के नहीं आया, यदि लंकेश भी आ गया होता तो सीता हरण की बात भूलकर मैं उसको भी माफ कर देता, क्षमा कर देता। और वो चौपाई है, शरण गए
प्रभु ताहि न त्यागा,
माइक कहाँ गया है माइक?
शरण गए प्रभु ताहि न त्यागा। विश्वद्रोह कृत अग जय देशद्रोह कृत अगजे लागा, शरण गए प्रभु ताहि न त्यागा। देशद्रोह कृत अघ जेहि लागा, शरण गए प्रभु ताहि न त्यागा। देशद्रोह कृत अगजे लागा, देशद्रोह कृत अगजे लागा।
राधे, बार बार मैसेज आ रहे, आवाज नहीं है, साफ नहीं है, अभी भी आए मैसेज। भगवान शरण में आए हुए को कभी ठुकराते नहीं हैं। आज भगवान ने केतकी को भी श्राप मुक्त ये कर दिया, ये कह दिया किसी भी देवता की तो पूजा में तुझे नहीं लिया जाएगा, लेकिन वर्ष में एक बार जब मेरी शिवरात्रि का उत्सव मनेगा तब लोग तुझे मेरे मंडप में लगा देंगे, तो उसको मैं धन धान्य से भर दूंगा। इसलिए जब जब शिवरात्रि आती है तो केतकी का फूल मिल जाए तो उसको लगा लीजिए, यदि नहीं मिलता है तो शिवरात्रि को केवड़े का इत्र जरूर लेके आइए और उसको रुई में लगाइए और भगवान के मंडप के ऊपर लगा दें। इससे महापुराण में भगवान महादेव बोले हैं कि वर्ष में एक बार लोग मेरी शिवरात्रि की पूजा में तुझे मेरे मंडप में जरूर लगाएंगे, और जब तुझे वो मेरे मंडप में लगाएंगे तो मैं उन भक्तों को आनंद से भर दूंगा। यह भगवान महादेव बोले। ऐसी अद्भुत अद्भुत बातों का वर्णन किया गया है। और उसके तत्पश्चात मार्गशीर्ष के बाद में ये चर्चा चलते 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 बरसें तो लाखों व्यतीत हो गई थी, और फिर शिवरात्रि का समय चल के आ गया। शिवरात्रि शिव को प्रसन्न करने के लिए अद्भुत तिथि है। शिवरात्र बहुरात्रम। पता नहीं हिचकी क्यों आ रही है, कुछ खाया पिया तो है नहीं। लोग कहते हैं कि चुरा के कुछ खा लो तो हिचकी आती है। <laughs> ऐसा ही है, है? हाँ, याद करने से तो हमें कौन याद कर रहा होगा, आप ही कर रहे होंगे। <laughs> देखो ये माताएं कितनी जल्दी चल दी हैं, अभी तो सूर्य भी बिल्कुल जेठ जैसी चमक दिखा रहा है। हाँ, दूर जाना है, कल फिर आ जाना, कल प्रदोष के बारे में बता देंगे कुछ बढ़िया सा अच्छा सा। थोड़ा सा और बैठ लो, आधा घंटा दे दो हमें। हमें पता है आप दूर दरार से आते हैं, इसलिए तो कथा के टाइमिंग्स थोड़े जल्दी के रखे हुए। तो आइए, लिखा है शिवरात्रा बहोरात्रम निराहारो जितेन्द्रिया अर्चयेद् वा यथा न्यायं यथा बलम वंचक। जो निराहार रह करके यदि फलियार भी न ले तो कमाल हो जाएगा। पानी पी ले, जल ले ले, शरबत पी ले, हाँ, लेकिन जो बिलंदा भर के कूटू खींच दें तो फिर तो आप समझ ही लीजिए। कल भी मैंने बोला है, व्रत करते हो तो भूख का एहसास होना चाहिए। शिवरात्रा बहुरात्रम निराहार, निराहार रहकर, इसमें लिया ही नहीं है, निराहार। जितेंद्रिय इंद्रियों को अपने बस में करके, इंद्रियां पतित हो गई तो व्यक्ति भ्रष्ट हो जाता है। अनुष्ठान में, व्रत में, पूजा में, पाठ में, वो फिर किसी काम का नहीं रहता, वो कहीं का नहीं रहता। वो तो वही है, कपड़े धोने वाले का स्वान ना घर का ना घाट का, एक कहावत है। इसलिए जितेंद्रिय इंद्रियों को जीत करके आहार में बड़े दोष हैं, इसलिए तो व्रत वाले दिन इसको लिया नहीं जाता। जैसा अन्न होता है मन के विचार भी वैसे ही बन जाते हैं। इसलिए एकादशी जैसे व्रत में तो एक दिन पहले से, संध्या की रात्रि से इसको छोड़ने का विधान बताया। अर्चयेद वा यथा न्याय मिथा बलवंचकः। पुराना कारणे बड़ा अद्भुत वर्णन किया, जो शिवरात्रि को निराहार जितेंद्रिय निष्कपट भाव से अपनी शक्ति के अनुसार विधान पूर्वक भगवान कहते हैं कि भक्ति से मेरी पूजा करेगा, उससे उतना फल उसको प्राप्त होगा। कितना? जो निरंतर एक वर्ष तक मेरी पूजा करने से जितना फल प्राप्त होता है, एक शिवरात्रि को व्रत करने से, पूजा करने से उतने फल की प्राप्ति हो जाती है। भगवान कहते हैं कमाल कर दिया, आनंद कर दिया। भगवान ने कहा एक वर्ष में जितना मिलेगा, मम पूजायाम वर्ष एकम निरंतरम। देख रहे हैं आप इसे? है? श्लोक संख्या विद्येश्वरी संहिता है, अध्याय नंबर 9 है और श्लोक नंबर है 13। विद्येश्वर संहिता।
अध्याय नंबर 9 श्लोक नंबर 13। मम पूजायां वर्ष एकम निरंतरम तत्फलम लभते सद्य शिवरात्रौ मद अर्चना। भगवान कहते हैं पूरा वर्ष भर मेरी पूजा करने से, सोमवार और पता नहीं क्या क्या जो सब कुछ करने से जितना फल प्राप्त तुम कर पाओगे उतना फल आपने मेरी शिवरात्रि में पूजन कर लिया, व्रत उपवास कर लिया, तो उतने फल की प्राप्ति हो जाएगी। ये भगवान शिव के शब्द हैं, इसमें कोई संशय वाली बिल्कुल बात नहीं है। कहा गया है जिस प्रकार से चंद्र का दर्शन करके समुद्र बढ़ता है, मेरा व्रत करके लोगों की भक्ति ऐसे ही बढ़ेगी। ये इसके नीचे का श्लोक है, मध्य वृद्धि कालोयम चंद्रकाल एवा बुधे प्रतिष्ठाद सबो यत्रा माम को मंगलाय नः। भगवान कहते हैं कि चंद्रमा का दर्शन करने से जैसे सागर बढ़ता है, मेरी पूजा करने से, मेरी आराधना करने से लोगों का अमंगल समाप्त होता है, लोगों का मंगल होता है, उनकी भक्ति बढ़ती है। इसमें बिल्कुल भी कोई संशय वाली बात नहीं। यत् पुनः स्तंभ रूपेण स्वाभिरासास्मं पुरा सकालो मार्गशीर्षे तु स्या आद्रा ऋक्षवर्गो। स्वयं भगवान कहते हैं कि आद्रा नक्षत्र में मेरी इस पिंडी का जो भी कोई दर्शन करेगा अगहन के महीने में, उसे महाफल की प्राप्ति होगी और वो मुझे कार्तिकेय की तरह प्रिय हो जाएगा। भगवान शंकर कार्तिकेय को भारी प्रेम करते हैं। लिखा है मध्वेरमप विवालिंगम सह गुहादपि में प्रिय, 16 नंबर का श्लोक है। गुह्य नाम कार्तिकेय जी का है। तो भगवान शिव क्या कहते हैं, मध्वेरमप विवालिंगम स गुहादपि में प्रिय। जो अरुणाचल प्रदेश में मार्गशीर्ष के महीने में आद्रायाम मार्गशीर्षे तो या पश्येन मामा सुखम, मुझे सुख मिलेगा। आद्रा नक्षत्र पड़े और मार्गशीर्ष के महीने में जो अरुणाचल प्रदेश में जाकर के मेरे उस शिवलिंग का दर्शन करेगा, भगवान कहते हैं मुझे इतना सुख मिलेगा कि वो लोग गुहादप में प्रिय, कार्तिकेय की तरह वह लोग मेरे लिए प्रिय हो जाएंगे, मेरे स्नेही हो जाएंगे। ताली मत बजाना, इतनी बड़ी महिमा, अद्भुत महिमा का वर्णन किया। भगवान कहते हैं मैं पूर्व काल में जिस दिन इस महान स्तंभ ज्योति के रूप में आविर्भाव हुआ, वही मार्गशीर्ष मास में आद्रा नक्षत्र का दिन था। ये स्वयं भगवान बोले। आद्रा नक्षत्र में भगवान शंकर के अभिषेक का फल एक अभिषेक 10-10 हजार अभिषेक के बराबर होता है। अभी आगे अध्याय में ये वर्णन आएगा। एक अभिषेक का फल सीधा 10,000। अगहन के महीने में आद्रा नक्षत्र पड़ जाए और उस दिन अगहन के महीने में कौन से दिन शिवलिंग प्रकट हुआ ये कहीं वर्णन नहीं है। ये वर्णन है कि अगहन के महीने में उस दिन आद्रा नक्षत्र था। मार्गशीर्ष महीने में आद्रा नक्षत्र हो। भगवान शिव कहते हैं कि कोई अरुणाचल प्रदेश में मेरे शिवलिंग का दर्शन करेगा वह मुझे कार्तिकेय की तरह प्रिय हो जाएगा। और वैसे भी आगे के 13 नंबर के अध्याय में वर्णन है, आगे विद्येश्वरी संहिता में वर्णन है कि मार्गशीर्ष में आद्रा नक्षत्र पड़े और कोई भगवान शिव का महादेव का अभिषेक कर लेता, एक अभिषेक की गिनती पूरे 10,000 अभिषेक के बराबर होती है। इतनी बड़ी महिमा। अलम दर्शन मात्रेण फलम तस्मिन् दिने शुभे अव्यर्चनम नैद अधिकम फलम वाचाम गोचरम। वर्णन किया गया, कहा गया कि उस शुभ दिन में मेरे दर्शन से महाफल की प्राप्ति होती है और जो उस दिन पूजा करता है उसका फल तो वाणी से कहा नहीं जा सकता। ले आप तो 10,000 ही कह रहे हैं, यहां तो शंकर कहते हैं कि ये मुंह से वर्णन भी करना मुश्किल है। आद्रा नक्षत्र अगहन के महीने में पड़े और उस दिन आप शिव का अभिषेक कर बैठे हैं, कितना फल है वाणी वर्णन नहीं कर पाएगी, ऐसा वर्णन किया। यह लिंग भुक्ति तथा मुक्ति का एकमात्र साधन होगा। इसके दर्शन स्पर्श और ध्यान से आप, हम आप तो मनुष्य हैं, जीव जंतुओं का भी कल्याण हो जाएगा। यहाँ पर अग्नि के पहाड़ के समान मेरा लिंग उत्पन्न हुआ, शंकर जी कहते हैं अग्नि की तरह, बिल्कुल आग की तरह, अलम अग्नि की तरह। दर्शनम स्मरण ध्यान जंतु नाम जन्म मोचनम, जीव जंतु सब का उद्धार हो जाएगा। अब किसी ने लिखा है, इसमें मैसेज में लिखा है कि क्या ये ग्रंथ में लिखा है क्या कि अरुणाचल में शिवलिंग प्रकट हुआ? लिखा है तभी तो बोल रहे हैं। पूछा गया है कि कहाँ लिखा है? यह श्लोक लिखा है श्री शिव महापुराण विद्येश्वर संहिता अध्याय नंबर 9 श्लोक नंबर 21। इसमें इसका नाम है, वर्णन है, लिखा है अनलाचल संकासम यददम लिंगमुत्थितम अरुणाचलमित्येव तदिदम ख्यातिमिष्यति। शंकर जी ने अनादिकाल में कह दिया था कि इस स्थान को लोग अरुणाचल के नाम से जानेंगे और आज उस जगह को अरुणाचल के ही नाम से जाना जाता है।
अरुण माने लाल, अचल माने स्थिर। जो स्तंभ लाल रंग में स्थिर वहां हो गया, उसकी वजह से इस स्थान का नाम अरुणाचल है। अत्र तीर्थ च बहुधा भविष्यति महत्तरम। भगवान तो अब कृपा कर दे कि जल्दी से अरुणाचल में कथा हो जाए शिव महापुराण की। अत्र तीर्थ च बहुधा भविष्यति महत्तरम मुक्तिरप्यत्र जंतूनाम वासेन मरणेन च। भगवान शिव के शब्द हैं, वह कहते हैं अरुणाचल नाम से जो जगत में इसकी प्रसिद्धि होगी, यहाँ पर बहुत बड़े बड़े तीर्थ होंगे, यहाँ पर रहने से तथा यहाँ पर यदि किसी की मृत्यु हो गई, महादेव कहते हैं वो मुक्ति को प्राप्त हो जाएगा। मुक्ति रप्यत्र जंतूनाम वासेन मरणेन च, यहाँ किसी की भी मृत्यु हुई है, जीव जंतुओं की भी मौत हो गई, वह मुक्ति को प्राप्त हो जाएंगे। भगवान शिव का ऐसा कथन है, तो कभी समय मिले इस स्थान का जरूर दर्शन कीजिएगा। बोलो भक्त वत्सल भगवान की
जय हो।
भगवान शंकर कहते हैं ब्रह्मा जी को और नारायण को, वो कहते हैं मेरे पुत्रों, जहां कहीं किसी ने मेरे शिवलिंग की प्रतिष्ठा की है वहां पर ऐसे ही रख दिया बिना प्राण प्रतिष्ठा के, शंकर जी कहते हैं उसमें मैं प्रतिष्ठित हो जाता हूं। ये भगवान शंकर के शब्द हैं। 44 नंबर का श्लोक है, अध्याय नंबर 9 विद्येश्वरी संहिता का, श्लोक नंबर 44 44। तत्र प्रतिष्ठतः सो हम प्रतिष्ठोपि वत्सको। अरे मेरे पुत्रों, मुझे स्थापना करने की जरूरत ही नहीं पड़ती, जहां तुमने मेरे नाम से शिवलिंग रख दिया, भगवान कहते हैं उसमें मैं स्वयं ही आके प्रतिष्ठित हो जाता हूं। ये बड़ा most most very most important ये श्लोक है, विद्येश्वरी संहिता अध्याय नंबर 9 और श्लोक नंबर 44 44। वो तो शिव पुराण मेरा इतना सब्जेक्ट रहा नहीं है, लेकिन भगवान की कृपा से शिव पुराण की कथा भी होती है तो ऐसा तो नहीं लगता होगा कि आप कहीं बोर हो रहे हो, कोई बात समझ में नहीं आ रही हो। भाई मैं खोलियो, सगरी बातें श्लोक बोल करके बड़ी प्रमाणित बातें होती हैं। ये बात मुझे बहुत अच्छी लगी। स्वयं भगवान महादेव कहते हैं कि मेरा शिवलिंग कहीं भी तुमने रख दिया, प्राण प्रतिष्ठा की जरूरत है ही नहीं, तुमने करा दी अच्छी बात है, नहीं कराई तो मैं खुद उसमें आके प्रतिष्ठित हो जाता हूं। यत्र प्रतिष्ठितम येन मदीयम लिंगमीदृशम तत्र प्रतिष्ठता सोहम प्रतिष्ठोपि वत्सको। हे मेरे पुत्रो, वहां मैं आके बैठ जाता हूं। भगवान बोले। भगवान शंकर ने कहा एक लिंग की स्थापना का फल बहुत है। जिसने जीवन में एक शिवलिंग की स्थापना की है उसको मैं अपना रूप दे देता हूं, शिव बोले। जिसने दो लिंग की स्थापना की है वह मुझ में मिल जाता है, मुझ में एक ही भाव उसका हो जाता है। भगवान के स्वयं के शब्द हैं, मत्स्याम एक लिंग से स्थापने फलमीरितम। एक लिंग को स्थापित करने का फल क्या है, उसको मैं अपना रूप दे देता हूं। मत्सहा एक लिंग से स्थापने, मेरी तरह उसका फल द्वितीय स्थापित लिंगे मदेक्यम फल में वही। यदि किसी ने दो शिवलिंग स्थापित कर दिए हैं, भगवान कहते हैं वो मुझ में ही मिल जाता है, वो मुझ में ही वो समाहित हो जाता है। ये स्वयं भगवान महादेव के शब्द हैं। मेरा लिंग रूप प्रधान है। भगवान कहते हैं जो मेरा स्वरूप है वो गौड़ है, जिसमें गौरी शंकर की जो प्रतिमा बनी होती है, स्वयं महादेव बोले हैं वो गौड़ है और मेरा जो शिवलिंग है वो प्रधान है। स्वयं भगवान ने 46 नंबर के श्लोक में ये बोल दिया है। वो कहते हैं लिंगम प्रधानत्र स्थाप्यम तथा वैरम तो गौड़कम। भगवान के विग्रह को, शंकर जी के विग्रह को वेर कहते हैं, पिंडी को लिंग कहते हैं, शिवलिंग। ऐसे महादेव हैं जिनकी लिंग वेर दोनों की पूजा होती है। तो भगवान कहते हैं कि शिवलिंग प्रधान है और वेरम तो गौड़कम, जो मेरी प्रतिमा की पूजा है वो गौड़ है, यानी इससे न्यून है। लिंग भावेन तत्क्षेत्रम सवेरमपि सर्वता। लिंग के अभाव में प्रतिमा युक्त भी स्थान, कहीं यदि लिंग नहीं है, शिवलिंग नहीं है, तो भगवान कहते हैं मेरी फोटो, मेरा कैलेंडर, मेरी तस्वीर, मेरा विग्रह रख करके मेरी पूजा कर ले। मान लिया जाए शिवलिंग नहीं है और आप ये पूजा कर रहे हैं, आप प्रदोष की पूजा कर रहे हैं, 16 सोमवार कर रहे हैं, शिवलिंग हो जाए बहुत बड़ी बात है, लेकिन भगवान ने ये भी छूट दे दी यदि शिवलिंग की व्यवस्था नहीं हो पा रही है। इसी ग्रंथ में लिखा है आप जल शिवलिंग के ऊपर चढ़ाते हैं, शिवपिंडी आपको मिलती नहीं है, अंगुष्ठ मात्र में अंगूठे के ऊपर दो उंगलियों में अंगूठे को ऐसे निकालिए और लोटा उसमें भगवान ने कहा अंगुष्ठ प्रतिष्ठितम, भगवान कहते हैं मैं उस अंगूठे में आके बैठ जाता हूँ, और आपने उस समय जल चढ़ा दिया है, दाहिने हाथ के अंगूठे पर बाएं हाथ से जल चढ़ाया तो आपको वही फल मिल जाता है जो मंदिर की शिवपिंडी पर जल चढ़ा करके आपने जिस फल को प्राप्त किया। लेकिन अब इसका अर्थ ये तो है नहीं कि अंगूठे के ऊपर ही चढ़ाते रहो, ये तो तब है जब शिवलिंग का अभाव। तो भोलेनाथ ने कहा लिंग अभावेन तत्क्षेत्रम सवेरमपि सर्वथा, कहीं मेरा शिवलिंग प्राप्त नहीं होता है तो फिर मेरी प्रतिमा के ऊपर जो कैलेंडर में है, फोटो में है, उसमें भी आप मेरी पूजा कर सकते हैं।
यह उन्होंने सबको अनुमति दे दी। शंकर तो बड़े दयालु हैं, दयालु हैं और बहुत ज्यादा प्रभावशाली हैं भगवान महादेव, भगवान शंकर। तत्पश्चात भगवान भोलेनाथ ने अपने पंचाक्षर मंत्र की बात इन देवताओं को कही। अस्मात् पंचाक्षरम जज्ञे बोधकम सकल सतत, अध्याय 10 श्लोक नंबर 21। भगवान महादेव, भगवान शंकर कहते हैं किसी ओमकार पंचाक्षर से सब कुछ उत्पन्न हुआ है। और इसमें तो ये लिखा कि जितने भी मंत्र हैं वो सब इसी से प्रकट हो गए। यह वर्णन किया, इसकी बहुत बड़ी महिमा है। जो ओमकार का नित्य स्मरण करते हैं, ओम ओम कहते रहते हैं, भगवान कहते हैं वो मेरा ही स्मरण है। यहाँ भी नवधा भक्ति का वर्णन किया है और ये मैंने कई बार बोला है और बोलता रहूंगा। नवधा भक्ति में चिंतन नहीं है, नवधा भक्ति में स्मरण है। स्मरण और चिंतन में इतना अंतर है, जिसको याद किया जाता है उसको चिंतन कहते हैं, जो अपने आप याद रहता है उसे स्मरण कहते हैं। तो नवधा भक्ति में स्मरण है। ऐसा जीवन जियो, परमात्मा को याद करना ना पड़े, भगवान अपने आप याद रहता है। गोस्वामी जी ने भगवान से मांगा, कामी है नार प्यार जिम लोभी के प्रिय धाम, तिम रघुनाथ निरंतर प्रिय लागे हैं मोय राम। कामी व्यक्ति को स्त्री याद करनी थोड़ी पड़ती है, वो उसको याद रहती है। वृत्रासुर ने मांगा था प्रियम प्रिय व विश्वतम विष्णुन्याः, जैसे एक स्त्री 24 घंटे अपने पति को याद करती रहती है, वो अपने पति को भूलती नहीं है, मुझे ऐसा वरदान दे दो। इन माताओं को पति याद करना नहीं पड़ता, वो स्वयं ही अपने आप याद रहता है, स्मरण में रहता है। तो परमात्मा को याद न किया जाए, अपने आप याद रहे, इसको स्मरण भक्ति कहते हैं। यह स्मरण भक्ति। तो अस्मात् पंचाक्षरम जज्ञे बोधकम सकलस्य च, इसमें लिखा है जगत का जितना भी शब्द ज्ञान है वो सब पंचाक्षर से निकला, सब ओमकार से प्रकट हुआ है। क्या क्या अद्भुत बातों का वर्णन किया। लिखा है भगवान के मुख से ये सब कुछ प्रकट हो गया, पैदा हो गया। उत्तर के मुख से आ निकला, शंकर जी का जो उत्तर का मुख है उससे आ निकला, पश्चिम के मुख से ऊ निकला, दक्षिण के मुख से मां निकला, पूर्व मुख से बिंदु और मध्य वाले मुख से नाद का प्रादुर्भाव हुआ है। ये ओम आ उ मा, अर्धचंद्राकार और अंदर बिंदु, इसको थोड़ा ठीक से सुन लीजिएगा। यह भगवान के मुख से निकला। ओम इत्यकाक्षरम ब्रह्म, हर अक्षर अपने आप में ब्रह्म के रूप में है। 18 और 19वां श्लोक है, बड़ा अद्भुत है। लिखा है अकार उत्तराद पूर्व उकार पक्षमाननात् मकारो दक्षिणा मुखाद बिंदु प्रांग मुखस्तदा नादो मध्य मुखादेवं पंचदास विश्रम्भिता। क्या वर्णन किया गया इसमें? यही कहा गया कि भगवान के ही मुख से, उत्तर के मुख से अकार, पश्चिम से उकार, दक्षिण से मकार, पूर्व मुख से बिंदु और मध्य के मुख से नाद, जो अंदर जो बिंदु है, ये इसकी प्राकटता हुई है। इसलिए भगवान के पांचों मुखों से पंचाक्षर, पांच अक्षर महादेव के पांच मुख से प्रकट हुए हैं। वेद से उत्पन्न हुआ यह नाम रूपात्मक दो वर्गों में बांटा गया है, एक है ओंकार और एक है नमः शिवाय। याद रखना, ओम नमः शिवाय जपने का उन्हीं को अधिकार है जो गुरुमंत्र गुरुमुख से सुना गया। बिना इसी से महापुराण में वर्णन है, स्वयं भगवान शंकर ने लिंग पुराण में पार्वती को कहा है, गुरु के बिना आप किसी भी मंत्र पर ओम लगाने के अधिकारी नहीं है। और गुरुदेव से मंत्र सुना है तो हर मंत्र के ऊपर ओम लगाने का अधिकार, सर्टिफिकेट मिल जाता है। गुरुमुख से सुना हुआ मंत्र सिद्ध हो जाता है। बोलिए भक्त वत्सल भगवान की,
जय हो,
आज के आनंद की जय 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 जय।
जय हो। श्री राधे श्री राधे श्याम।
जो पंचाक्षर मंत्र जपता है उसको सभी सिद्धियां बहुत जल्दी चल के आ जाती हैं। संपूर्ण सिद्धियां बहुत जल्दी चल करके आ जाती हैं। श्लोक नंबर 23 में ऐसी ही कुछ चर्चा की गई है। बोले देता हूं, वेद सर्वस्ततो जज्ञे ततो वै मंत्र कोटियः तन्मंत्रेण तम सिद्धिम सर्वसिद्धिरतो भवेत्। सभी सिद्धियां चल के आ जाए। किसी ने 1 करोड़ जप कर लिया वो ओम नमः शिवाय का, महादेव ऐसे सामने प्रकट हो जाएंगे। दो बातें इस ग्रंथ की मुझे बहुत बढ़िया लगी। आगे द्वादश ज्योतिर्लिंग महिमा में लिखा है, 6 महीने किसी भी ज्योतिर्लिंग का कोई दर्शन कर ले उसे सिद्धि मिल जाएगी, एक दिन भी ना छोड़े। 6 महीना कंटिन्यू लगातार।
और एक यहां लिखा हुआ है 1 करोड़ मंत्र किसी ने पंचाक्षर का जप कर लिया, शिव सामने प्रकट हो जाएगा, संपूर्ण सिद्धियां उसको प्राप्त हो जाएंगे। वेद सर्वस्ततो जगो ततो वही मंत्र कोटिया। ये वेद बोलते हैं इस बात को, ये वेद की भाषा है, स्वयं वेद कहते हैं तन मंत्रेण तत्सिद्धम सर्वसिद्धि ऋतु भवेत्। सब प्रकार की सिद्धियां, अणिमा महिमा ही नहीं, सिगरी जितनी सिद्धियां हैं वो सब आ जाएंगी। पंचाक्षर मंत्र का बड़ा प्रभाव है। इसलिए मैं कितनी बार कहता हूं कि गुरु मंत्र में कोई भी मंत्र मिला हो, महादेव का आवाहन वंदन प्रणाम कीजिए। प्रदोष आता है, सोमवार आता है, सावन का महीना आता है, हम तो दीक्षा के समय पर ओम नमः शिवाय जरूर सुनाते हैं। मैं खुद जपता हूं और मंत्र देने का अधिकार उसी को है जो खुद उसको जप करे, खुद उसकी साधना करे। मैं 365 दिन जपता हूं ओम नमः शिवाय। बड़ी अद्भुत बातें कही हैं। कहा गया है कि ये मंत्र भोग और मोक्ष दोनों को प्राप्त करा देता है। 24 नंबर के श्लोक में वर्णन किया, अनेन मंत्र कंदेन भोगो मोक्ष सिद्ध्यति। भोग कहते हैं संसार की वस्तुएं। संसार में जो भी आप चाहेंगे वो मिल जाएगा। पत्नी मिल जाएगी, शादी हो जाएगी, बेटा हो जाएगा, वाहन मिल जाएगा, भूमि मिल जाएगी, मकान मिल जाएगा, दुकान मिल जाएगा और दुकान मिल जाएगी, संसार में सम्मान मिल जाएगा और संसार में रहते हुए आप मुक्त होंगे। मुझे मोक्ष का एक अर्थ समझ में आता है, संसार में रहते हुए संसार से मुक्त रहें, इससे बड़ा मोक्ष क्या हो सकता है। कोई दोष नहीं हो, कोई दुर्गुण न हो, किसी भी प्रकार का ऐब न हो, यह मोक्ष। आपकी तीन चीजें सुधर जाएंगी तो मोक्ष हो जाएगा। क्या? धर्म के अनुकूल जीवन जिए, अर्थ को गलत जगह पर खर्च न करें और संसार के साथ कुकर्म न करें। धर्म, अर्थ और काम। काम सकाम को नहीं, उसको निष्कामता से जोड़िए। अर्थ अनर्थ ना करे, अर्थ धर्म कार्यों में लगे और धर्म में जीवन जिए। धर्म किसे कहते हैं? धर्म की परिभाषा क्या है? धर्म की परिभाषा जो मेरी समझ में आई है इन 25-30 साल में, वो मैं आपको कहता हूं। जो मुझे समझ में आया है, अपने मन वचन कर्म से 14 तत्वों से किसी भी प्रकार का अपराध न होना, यही जिंदगी का वास्तविक धर्म है। हमसे किसी भी प्रकार का कोई अपराध न हो। सिर्फ माला पकड़ना, माथे पर चंदन लगा लेना, मुझे नहीं लगता कि यह ही धर्म की परिभाषा हो। हमारे द्वारा को कृत्य न किए गए हों, हमारे द्वारा गलत काम न किए गए हों, हमने जीवन के सही फैसले लिए हैं, सही रास्ते पर चलना सीखा है, हम कुमार्गीय नहीं बने, हमने कुछ गलत नहीं किया। मुझे लगता है कि जिंदगी का सर्वोच्च धर्म यही है।
जिसके जीवन में ऐसा धर्म होगा, अनर्थ ना करने वाला, उसके पास धन होगा। धन धर्म के लिए होता है और काम। जिसके जीवन में कभी व्यभिचार दुराचार ना आया हो, ये तीन चीजें जिसके पास आ गई हैं, उसका मोक्ष ऑटोमेटिक मुक्ति का दरवाजा उसके लिए खुल जाता है। समझ में आ रही है? तो अनेन मंत्र कंदेन है, भगवान शिव का जो मंत्र है, भोगो मोक्ष सिद्ध्यति, ये भोग भी देगा, मोक्ष भी देगा। सकला मंत्र राजान साक्षात भोग प्रदासवा। ये मंत्रों का राजा है मंत्र राज। गुरुमुख से सुना गया जो मंत्र है उसी को मंत्र राज कहते हैं। इसलिए राम जी ने पूछा था वहां गुरु जी को, वाल्मीकि ऋषि को पूछा था, गुरु जी हम कहाँ रहे? तो गुरु जी ने जवाब दिया था, कहा था कि मंत्र राजनीत जप
जपहि तुम्हारा मंत्र राजनीत जपहि तुम्हारा, पूजहि तुम्हि सहित परिवारा। मंत्र राजनीत जपहि तुम्हारा, पूजहि तुम्हि सहित परिवारा। मंत्र राजनीत जपहि तुम्हारा, पूजहि तुम्हि सहित परिवारा।
गुरुमुख से सुना हुआ जो मंत्र है वो मंत्रों का राजा है। तो भगवान ने ब्रह्मा जी के और नारायण जी के सिर के ऊपर हाथ रखा और एक वस्त्र डाल दिया और कान में मंत्र सुना दिया। सिर के ऊपर वस्त्र डाला, हाथ सिर के ऊपर रख दिया। श्लोक नंबर 25, 10वें अध्याय के 25 नंबर के श्लोक में स्पष्ट है कि ब्रह्मा जी और विष्णु जी को दीक्षा भगवान भोलेनाथ ने दी। तब से लेके ये दीक्षा का कार्यक्रम आज तक चल रहा है। विष्णु भगवान के और ब्रह्मा जी के गुरु हैं भोलेनाथ। भोलेनाथ को भगवान में भी लिया गया है, भोलेनाथ को गुरु में भी लिया गया है। स्पष्ट लिखा है, निधाय तत्शीर्ण कराम्बुजम शनैरुदन मुखम संस्थितो सहाम्बिका। यानी इसका बिल्कुल एकदम अर्थ है, भगवान ने विष्णु के गुरु भगवान बने, ब्रह्मा जी के गुरु बने, गुरु बन करके नंदिकेश्वर नंदी बताते हैं कि पुनस्तयोस्तन तिरहा पटम गुरु, स्पष्ट लिखा है श्लोक नंबर 25 देखिए आप। पुनस्तयो तत्र तिरः पटम गुरु प्रकल्प मंत्रम च समादिशत परम निधाय तशीष्णी कराम्बुजम। कर अंबुज, सिर के ऊपर हाथ रख दिया और लिखा हुआ है, क्या लिखा है? तिरपटम, पट कहते हैं वस्त्र को। गुरु बन करके सिर के ऊपर वस्त्र डाला, सिर के ऊपर हाथ रख दिया और मंत्र सुना दिया। 3 बार बुलवाया। क्या बोला 3 बार? 3 बार में बात पक्की हो जाती है, इसलिए संकल्प में 3 बार कहा जाता है ओम श्री विष्णु श्री विष्णु श्री विष्णु। गुरु भी मंत्र कम से कम 3 बार सुनाता है, ज्यादा भले ही सुना दे, 3 से कम नहीं सुनाता। भगवान ने 3 बार सुनाया। लिखा है तिरुच्चार या ग्रहीन मंत्र यंत्र तत्रोक्त पूर्वकम। एक विधि पूर्वक भगवान ने 3 बार इस मंत्र का उच्चारण किया। वर्णन है उत्तराभिमुख, उत्तर की तरफ मुंह करके, और 3 बार इसका उच्चारण कराया। 3 बार मंत्र का उच्चारण हुआ। शिष्यों ने दीक्षा ग्रहण करी। उसकी दक्षिणा में उन्होंने क्या दिया? दक्षिणा दी जाती है, दक्षिणा में क्या दिया? जब दीक्षा ले ली तो दक्षिणा में क्या क्या दिया? उन्होंने अपने आप को समर्पित कर दिया, अपनी आत्मा महादेव को दे दी। स्पष्ट लिखा है शिष्यौ चतौ दक्षिणा या आत्मानं च समर्पयेत। कह दिया आज से हम आपके हैं, हम आपके हैं, आपके अलावा हमारा कोई नहीं है। अपनी आत्मा को दोनों देवताओं ने भगवान के लिए समर्पित कर दिया। स्पष्ट लिखा है शिष्यौ चतौ दक्षिणा या आत्मानं च समर्पित, अपनी आत्मा को समर्पित कर दिया है, समझ लो। 26 नंबर के श्लोक में 10वां अध्याय विद्येश्वर संहिता 26 नंबर का श्लोक, ब्रह्मा और विष्णु दक्षिणा देते हैं। क्या दक्षिणा दे दिया? शिष्यौ चतौ दक्षिणाया आत्मानं च समर्पयत। कह दिया आत्मा समर्पित कर दी। तत्पश्चात ब्रह्मा और विष्णु क्या स्तुति किए? नमो निष्कल रूपाय नमो निष्कल तेजसे नमः सकल नाथाय नमस्ते सकलात्मने। दोनों के दोनों स्तुति करने लगे, कहने लगे हे प्रभु निष्कल रूप वाले, निष्कल तेज वाले, सृष्टि के आदि, सृष्टि के कर्ता, हम आपको नमस्कार करते हैं। पांच मुख वाले आपको हमारा नमस्कार है, आप हमारा प्रणाम स्वीकार कर लें। इस प्रकार से उन्होंने प्रणाम किया। और भगवान ने कह दिया कि आद्रायाम चतुर्दश्याम तज्जाप्यम तक्षयम भवेत, अक्षयम भवेत। श्लोक नंबर कितना है? 33 नंबर का है। उन्होंने कहा चतुर्दशी, किसी भी महीने की चतुर्दशी में आद्रा नक्षत्र पड़ जाए और उस दिन आप अपने गुरुमंत्र को जपोगे तो मंत्र सिद्ध हो जाएगा। इसलिए पंचांग रखना कितना जरूरी होता है। चतुर्दशी तो पड़े तिथि और आद्रा नक्षत्र पड़ जाए और उस दिन गुरुमंत्र का जप हो तो गुरु मंत्र सिद्ध हो जाएगा। ये भगवान शिव का दिया हुआ वरदान है भैया सबके लिए।
सबको वरदान दे दिया। बोलिए शंकर भगवान की, श्री हनुमान जी महाराज की।
जय हो, जय हो।
तत्पश्चात पूछा गया, कहा गया कि भगवान आप हमें बताइए कि कौन कौन सी शिव पिंडियों के ऊपर आपका पूजन हो सकता है। सूत जी शौनक ऋषियों को बताने लगे, यूं तो कई धातुओं के शिवलिंग हैं, लेकिन नीलम, वैदूर्य, मरकत, मोती, मूंगा, गोमेद और हीरा, इनको बड़ा विशेष माना गया। वर्णन है ना इसमें 11वें अध्याय के श्लोक नंबर 11 में ही इन पिंडियों के नाम का वर्णन किया गया है। विद्येश्वरी संहिता अध्याय नंबर 11 और श्लोक नंबर 11 क्या कहा गया है? भूषित ही नवरत्न ईशा दिग्द्वारे च प्रधान कई। ये बड़े प्रधान हैं अपने आप में। नीलम रक्तम च वैदूर्यम श्यामम मारकतम तथा मुक्ता प्रवाल गोमेद वज्राणी नवरत्नकम। 9 प्रकार के रत्नों से बना करके तैयार किए गए हैं। नीलम, वैदुर्य, मरकत, मोती, मूंगा, गोमेद, हीरा, पुखराज जिसको इंग्लिश में कहते हैं डायमंड, बड़े अद्भुत हैं। इनकी बहुत बड़ी महिमा है। मध्य लिंगम में द्रव्यम निक्षेप्या सही वेद के, स्वयं वेद इस बात को कहते हैं। वेदों ने इस बात को माना है और भगवान विश्वकर्मा जी ने तो बड़ा इनका निर्माण किया है। तो इसके बारे में बताया 11 नंबर के श्लोक में इस बात को वर्णित किया गया। नील रत्न वैदुर्य मणि, श्याम मरकत मणि, मोती मूंगा गोमेद हीरा, ये सब नवरत्न जहां लिंग की स्थापना करनी हो तो ये वहां पर आप रख सकते हैं। बहुत बड़ी महिमा है इनकी। और भी है, बाणलिंग का वर्णन किया गया है। बाणलिंग नाम है नर्मदेश्वर भगवान का। देखो एक बात जरूर सुन लीजिएगा, जिस धातु की पिंडी है नीचे जलहरी उसी धातु की होनी चाहिए। सिर्फ एक ऐसा नर्मदेश्वर है जिसके नीचे कोई भी आप जलहरी बना सकते हैं। लकड़ी की बना लो, पत्थर की बना लो, धातु की बना लो, चांदी की बना लो, सोने की बना लो, ऐसा बाणलिंग।
जिसको दूसरे शब्दों में नर्मदेश्वर के नाम से जाना जाता है। इसके अलावा और जितने भी हैं आपके पास पारदेश्वर हैं तो नीचे उसकी जलेरी पारद की ही हो, बनवाए भले ही लें आप चांदी की, लेकिन वो प्रभावशाली तब ही है पारद की हो। लकड़ी का शिवलिंग है तो नीचे लकड़ी की ही उसके लिए हो। मिट्टी का जो शिवलिंग है उसके लिए जलहरी नीचे मिट्टी की ही होनी चाहिए। ये सिगरा 11वें अध्याय में इसमें वर्णन किया गया है। ये नहीं है कि मिट्टी की जलहरी बना करके और आपने पारद का लिंग उसमें, शिवलिंग उसमें रख दिया, नहीं। जिस धातु की शिव पिंडी है नीचे की जो जलेरी है वह भी उसी धातु की होनी चाहिए। ये भगवान ने बड़ी अद्भुत अद्भुत बातों का वर्णन स्वयं अपने मुख से किया है। 10,000 जप या 1000 जप जो नित्य करता है और वो गुरुमुख से मंत्र सुनकर के जो करता है, भगवान शिव बड़े प्रसन्न हो जाते हैं। कुछ चीज़ें जीवन में बड़ी विशेष हैं, मिल जाए तो बड़ी अच्छी बात है। क्या लिखा है इसमें? लिखा है दीक्षा युक्तम गुरुर्ग्राह्य मंत्रम यथा फल प्राप्त है। एक तो आज के समय में गुरु मिलना बड़ा मुश्किल है, और हाँ बहुत ज़्यादा मुश्किल है, स्पष्ट लिखा है। अब ये मेरी बात बहुतों को कड़वी लग जाती है। इसमें आप देखिए श्री शिव महापुराण अध्याय नंबर 11 और श्लोक नंबर 41, इसमें स्पष्ट लिखा है विशेष गुरु ब्राह्मण ही है, लेकिन ये दुर्लभ है, मिलना बड़ा मुश्किल पड़ता है। लिखता है ब्राह्मण सत्यपूतात्मा गुरुर्ज्ञानी विशिष्यते। ये स्वयं भगवान शिव के शब्द हैं। और ब्रह्मा जी को और विष्णु को माध्यम बनाकर ये हमें और आप सबको बात कही जा रही है। ब्राह्मण सत्यपूतात्मा गुरुर्ज्ञानी विशिष्यते। वर्णन किया है कि वो ब्राह्मण भी हो, सत्य जीवन जीने वाला हो, पूत कहते हैं पवित्र, पवित्र भी हो और गुरुर् ज्ञानी, ज्ञानी भी हो। आत्मा देह का भेद जिसका मिट गया हो, खाली जाति से कुछ नहीं होता, इसमें ये भी चीजें होनी चाहिए। लिखा है ब्राह्मण, जाति से ब्राह्मण भी हो, सत्य पूतात्मा, सत्य यानी धर्म के रास्ते को उसने स्वीकार किया, पूतात्मा जो पवित्र है, गुरु ज्ञानी, वो ज्ञानी भी है, विशिष्यते, ऐसे गुरु को बहुत विशेष माना गया।
ये बात कह दें तो ठीक लगता नहीं है, बोलते हैं कि अरे जो संत है, अरे ठीक है संत है, बढ़िया है, साधु है, महापुरुष सब पूज्य हैं, लेकिन भगवान भी जब धरती पर अवतार लेते हैं तो उन्होंने भी सबसे पहले यही कहा है कि विप्रधेनु सुर संत हित लीन मनुज अवतार। वो भी सबसे पहले अपने मुख से ब्राह्मण का नाम लेते हैं। विष्णु पुराण में नमो ब्रह्मण्य देवाय, नमो संत देवाय नहीं, नमो ब्रह्मण्य देवाय गौ ब्राह्मण हिताय च जगद्धिताय। आज के समय में सिद्ध बनने में भी तो देर नहीं लगती ना। संत शब्द इतना सस्ता हो गया है, इतना सस्ता, ऐसा लग रहा है सरसों की खेत की मेड़ पे पड़ा है। इतना सस्ता हो गया संत, संत बनने के लिए युग निकल जाते हैं। आज के समय में संत बनना इतना सस्ता, जिसको देखो उसी के नाम के आगे संत है, जो देखो उसी के नाम के आगे संत। इतना सस्ता शब्द हो गया संत। एक बात का मैं निवेदन करूंगा, हमारे पुरखे भी कहते थे पानी पीना छान के और गुरु करना जान के। आप देवियां अपने पति को जबरदस्ती से दीक्षा दिलाती हैं, बिल्कुल गलत है, बिल्कुल भी नहीं। उसका मन करे बहुत ज्यादा, और इतना मन करे कि वो रह ही ना पाए, अपने आप व्याकुल होकर के आवे, तब वो दीक्षा लेता है, तब वो प्रभावशाली होती है। तुम जबरदस्ती से दिलवा दो, पौआ छोड़े नहीं और ये सब घटिया काम छोड़े नहीं, तो वो तो और दिक्कत और है। दीक्षा युक्तम गुरु ग्राहम, देखो दीक्षा युक्तम गुरु ग्राहम, ऐसा गुरु खोज करो जो खुद में दीक्षा ली है पहले से, उसका भी अपना कोई गुरु है। मंत्र यत फलाप्त है, ऐसे गुरु के मुख से सुना हुआ गया मंत्र हाल ही फलीभूत हो जाता है। उसने भी तो कहीं से मंत्र लिया हो, उसका भी तो कोई अपना गुरु हो। जिस दिन दीक्षा लेने के लिए जाए, कुंभ स्नानम, घड़े के पानी से स्नान कीजिए। मंत्र दीक्षा मात्र का न्यास में बचा है। क्या अद्भुत अद्भुत बातें। घट स्थान मंत्र दीक्षा मात्र का न्यास से युक्त सत्य पवित्रात्मा ज्ञानी गुरु जो जाति से ब्राह्मण हो, वह दीक्षा के लिए सर्वश्रेष्ठ कहा गया, शंकर कहते हैं। श्लोक नंबर 41 41।
बोलिए बांके बिहारी लाल की,
जय हो।
श्री हनुमान जी महाराज की पंचकोटि जपम कृत्वा सदा शिव समो भवेत्।
जय हो।
जिसने 5 करोड़ ये मंत्र जप लिया है वो साक्षात शंकर की तरह हो जाता है, शिव की तरह हो जाता है। 5 करोड़ जिसने जप लिया, लिखा है पंचकोटि जपम कृत्वा सदा शिव समो भवेत्। श्लोक नंबर 43 लिखा है कि मंत्र में जितने अक्षर हैं उतने लाख का जप होता है तो एक पुरुषण पूरा हो जाता है। जैसे द्वादशाक्षर मंत्र है ओम नमो भगवते वासुदेवाय, 12 लाख पर इसका पुरुषण होता है। गायत्री मंत्र 24 लाख पर पुरुषण होता है और पंचाक्षर का जो पुरुषण है वो 5 लाख पर पूरा हो जाता है। ऐसी बड़ी अद्भुत अद्भुत बातों की जो चर्चा की गई है बहुत ज़्यादा आनंद देने वाली है। पुण्य क्षेत्रे स्थावापि कूपाद्यम पुष्कराणि च, वो वर्णन किया गया कि इन जगहों पर मंत्र को बहुत जल्दी सिद्धि मिल जाती है। कुएं के किनारे, नदी के किनारे, पोखर वगैरह जहाँ जल के स्रोत हैं, ऐसी जगह पर साधना की जावे तो बहुत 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 जल्दी वो फलश्रुति अपनी दे देता है। भगवान शंकर तो बड़ा आनंद देने वाले देवता हैं, बहुत आनंद करते हैं। मैं फिर कहूँगा किसी भी देवी देवता के आप भक्त क्यों नहीं है, भगवान शिव को अपनी पूजा में, अपनी आराधना में, अपनी साधना में उनको जरूर जोड़िएगा। हाँ, जहाँ पंचदेव उपासना की बात कही गई है उसमें अपने घर में भगवान महादेव को भी पूजने की बात कही गई है। इनके बिना तो मंदिर बिल्कुल अधूरा ही है। देखो, मैंने जहाँ पढ़ा है, मैं आपको निवेदन कर रहा हूँ, कुंडली में कितना भी बड़ा कोई दोष है और जब जन्म पत्री में दोष देखा जाता है, मंगलिक दोष है, कालसर्प दोष है, भगवान शिव की पूजा करने से जन्म पत्री एक नंबर की हो जाती है। हाँ, सगरे दोष, सबरे दोष फैल हो जाते हैं। इतनी बड़ी महिमा भगवान महादेव की है, भगवान शिव की है। ऐसे भगवान भोलेनाथ जो सबके ऊपर करुणा कर रहे हैं, सबके ऊपर कृपा कर रहे हैं, उनके चरणों में मुझे और आपको सबको जुड़ करके रहना चाहिए। उनके बिना कल्याण किसी का हुआ नहीं है और हो भी नहीं रहा है, और मुझे लगता है कि होने वाला भी नहीं है। एक बार चौपाई बोलिए। आसो तो सतुम अवडर दान,
अवडर दानी, आशुतोष तुम अवडर दानी, आरती हरहु दीन जन जानी। आशुतोष तुम अब डर नानी, आरती हरहु दीन जन जानी। आशुतोष तुम अब डर दानी, आरती हरहु दीन जन जानी।
जेहि पर कृपा न
करहि पुरारी, जेहि पर कृपा न करहि पुरारी, सो न पावे मुनि भगति हमारी। जेहि पर कृपा न करहि पुरारी, सो न पावे मुनि भगति हमारी। जेहि पर कृपा न करहि पुरारी, सो न पावे मुनि भगति हमारी।
हरि बोल। और गाइए। जय
पर कृपा न करहि पुरारी, सो न पावे मुनि भगति हमारी। यही पर कृपा न करहि पुरारी, सो न पावे
मुनि भगति हमारी।
जही पर कृपा न करहि पुरारी, सो न पावे मुनि भगति हमारी। जही पर कृपा करहि पुरारी, सो न पावे मुनि भगति हमारी।
शिव द्रोही
दासी कहावा, शिव द्रोही मम दास कहावा। सो नर तपने हो मोहि न भावा। शिव द्रोही मम दास कहावा। सो नर तपने हो मोहि न भावा।
शिव
आसुतोष तुम अब डर नानी, आरत हरहो दीन जन जानी।
बोलिए शंकर भगवान की।
जय।